हेलो नमस्ते, स्वागत है आप लोगों को मेरे चैनल। मेरा नाम है स्वागत और आप देख रहे हैं The Market Place. तो आज एक बहुत ही बढ़िया टॉपिक लेके आऊँ जो कि मेरा लाइव स्ट्रीम में सबसे ज़्यादा कमेंट आता है कि सर हमको अगर चुनना है तो कौन सा Broker चुनना है। सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, हमको free वाला Broker चुनना है, ठीक है, या जो ट्वेंटी रुपीज़ लेते हैं हम लोग से वो वाला Broker चुनना है। और अगर free भी चुनना है तो कौन सा free वाला चुनना है, अगर आपको चार्जेस वाला चुनना है तो कौन सा चार्जेस, और क्यों चार्जेस अच्छा होता है, क्यों free अच्छा नहीं होता, सारे चीज़ इसमें मैं एक्सप्लेन करूंगा। फिर आगे से मेरे हिसाब से आप लोग का कोई भी कमेंट नहीं आना चाहिए कि सर कौन सा Broker सही है। उससे पहले आप प्लीज़ एक लाइक कर दो और सब्सक्राइब कर दो, और दूसरा चीज़ है आप अपना कमेंट में एक बार बता दो कि सर आपका मैं कौन सा Broker यूज़ करता हूँ, आप कौन सा Broker यूज़ करते हो, एक बार कमेंट आप कर सकते हो मेरे को, ठीक है। तो अभी हम लोग चालू करते हैं हमारा टॉपिक Broker. ये सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है। जैसे आप जब भी बैंक में पैसा रखते हो तो हमेशा आप चुनते हो कि सेफ बैंक कौन सा है, तो आप ज़्यादातर गवर्नमेंट बैंक की तरफ अगर जाते हो तो एसबीआई को चुनते हो, ठीक है, क्योंकि आपको वो लगता है कि ये कभी ये बैंक करप्ट नहीं होगा, अगर भी होगा ना तो गवर्नमेंट हमारा हेल्प करेगा पैसा रिकवर करने के लिए। सेम फिर जब आप Broker के तरफ जाते हो तो फिर आप free किस लिए जाते हो, मैं वो समझ में नहीं आता है। मैं हर Broker का अभी पोल खोलने वाला हूँ इस वीडियो पे। जैसे कि शुरू में हम लोग पहले फोकस करेंगे free Broker, ठीक है, पहले free Broker को हम टारगेट करेंगे कौन सा free Broker है, क्योंकि मैं लगभग ये सारे चीज़ ये आप साइड में देख रहे होंगे, मैं ये सारे Broker यूज़ कर चुका हूँ, तो मुझे थोड़ा बहुत आइडिया है कौन सा Broker सही है कौन सा, क्योंकि एक ज़माने में मैं भी चाहता था कि मेरा पैसा बचे, सब कोई चाहता है भाई पैसा बचाना है, क्योंकि हम ट्रेडिंग करते हैं जब चार्जेस करता है तो थोड़ा सा दुख लगता है कि हम चाहते हैं थोड़ा पैसा बचा ले। तो free में से एक Broker है नियो करके, ये है आपका कोटक का, क्लियर है। दूसरा है शून्य, S S double O N Y A, शून्य, ये है फिनवासिया का, और तीसरा है एम स्टॉक, ठीक है। ये जो है तीनों Broker, ये तीनों के तीनों ऑप्शन ट्रेडिंग अगर आप कर रहे हो तो इसमें चार्जेस पूरा free है, आपको एक भी रुपया देना नहीं पड़ेगा। सबसे पहले इसको पकड़ते हैं। तो अभी आपको ये तीनों में जाना चाहिए क्या, क्योंकि ये free है तो फिर आपका बहुत सारा चार्जेस बच जाएगा, क्लियर है। पर मैं अगर बताऊँ ना, एक एक चीज़ का पहले टारगेट करेंगे। पहले सुनते हैं हम लोग इसके बारे में, शून्य के बारे में, इसमें क्या इशू आता है, ठीक है। इसमें आपका कभी भी एग्जिट नहीं होगा। जब भी आप ट्रेड करते हो 90% टाइम आपका एग्जिट नहीं होता है इसमें। ये अगर सुनने वाले भी देख रहे हैं, प्लीज़ इस चीज़ को आप इंप्रूव कर लो। उसमें आपको एंट्री ठीक होता है, एंट्री परफेक्ट होता है, ठीक है। स्टॉप लॉस भी हिट होता है, अगर आप स्टॉप लॉस लगाते हो तब भी हिट होता है, कोई इशू नहीं है इसमें, 100 में से 100 इसको मिलेगा। पर अगर आपको किसी ट्रेड में प्रॉफिट दिख रहा है, बहुत बड़ा हो रहा है प्रॉफिट, आप एग्जिट करने का ट्राई करोगे तो ये एग्जिट नहीं होगा, बहुत टाइम में ये आपका ट्रेड फंसा देगा, लॉस में आपका एग्जिट होता है हमेशा। हमेशा तो नहीं बोलूँगा, 90% 80% टाइम बोलूँगा।
तो भाई अगर आप एक लाख से ट्रेड करते हो, पचास हज़ार से ट्रेड करते हो, ये Broker आपके लिए बिल्कुल मेरे हिसाब से सही नहीं है, क्योंकि मेरा एक्सपीरियंस बहुत गंदा गया है शून्य के साथ। जब मैंने दो साल पहले जीरो ब्रोकरेज वगैरह दो तीन साल पहले सब कुछ ट्राई कर रहा था, तो शून्य हमेशा मुझे एग्जिट का इशू देता है। बाकी सारे प्लेटफॉर्म अच्छा है, इसका इसका एग्जिट इशू। और दूसरा है, अगर आप चार्ट देख रहे हो, ठीक है, अगर आप चार्ट देख रहे हो, जैसे चार्ट को देखोगे तभी आप पुट लोगे या कॉल लोगे ना, तो आपका चार्ट गलत दिखता है इसमें। जो आपका आपका ये धन वगैरह में जो चार्ट दिखता है, जो ट्रेडिंग भी में चार्ट दिखता है, शून्य का थोड़ा सा चार्ट भी गलत दिखता है और एग्जिट नहीं होता। उसके बाद हम सेकंड में चलेंगे किसको, कोटक नियो, कोटक नियो, ठीक है। इसमें क्या इशू आता है, इसको भी मैंने यूज किया है। इसमें हमेशा आप जब एंट्री करोगे, मान लो आप सौ रुपये में सोच रहे हो कि मैं मार्केट प्राइस में बाय करूंगा, ये कनेक्ट कर पा रहे हो कि नहीं, जो लोग यूज करते हो प्लीज कमेंट कर बोल देना कि मैं सही बोल रहा हूँ कि गलत बोल रहा हूँ। सौ में आपको बाय करना चाहते हो मार्केट प्राइस पे, ठीक है, सौ रुपये में मैं बाय करूंगा या सौ एक सौ बीस जब होगा मैं सेल कर दूंगा। पर जब आप बाय करने जाते हो मार्केट प्राइस में, ये कभी बाय नहीं होता है, ये हमेशा बाय होगा एक सौ पाँच, एक सौ दस, हमेशा हायर प्राइस में ये बाय होता है। इसका सबसे बड़ा डीमेरिट अगर मैं बोलूँ तो हमेशा आपका मार्केट प्राइस में बाय होने से थोड़ा सा ज़्यादा प्राइस में बाय होगा। इसमें क्या होता है, आपका प्रॉफिट कम हो जाता है, क्लियर है। उसके साथ साथ इसमें और एक इश्यू है, इसमें स्टॉप लॉस हिट नहीं होता बहुत टाइम। अगर ये नियो वाले देख रहे हो प्लीज आप भी थोड़ा इसको सुधार लो। स्टॉप लॉस जो होता है वो हिट नहीं होता कभी भी, कभी भी तो नहीं बोलूंगा, बाकी 80-90% टाइम हिट नहीं होता। आप 100 में बाय किए और सोचे कि मैं 90 का स्टॉप लॉस लगा दो, पर मार्केट 80 में आ गया, तब भी आपका लॉस चल रहा होगा, स्टॉप लॉस हिट नहीं होगा। ऐसा मेरे साथ 3-4 बार हुआ है, जिसके कारण मैंने इसको भी इग्नोर किया। Then मैं सोचा थोड़ा एम स्टॉक में जाऊँ, एम स्टॉक थोड़ा जाऊँ, और ये दोनों में अकाउंट ओपनिंग करना फ्री है, ठीक है, कोटक नहीं हो और शून्य में। बाकी ये दिक्कत आएगा, आपका पैसा बहुत जल्दी उड़ जाएगा, पता भी नहीं चलेगा, क्योंकि आप प्रॉफिट में एग्जिट ही नहीं कर पाओ तो क्या फायदा है। अब एम स्टॉक क्या करता है ना, नौ सौ निन्यानवे रुपया लेता है, नाइन नाइन नाइन, ठीक है, ये लेता है, और ऐसा कुछ इसका चार्जेस रहता है अकाउंट ओपनिंग, जो कि बहुत ज़्यादा है, ये बिल्कुल नहीं होना चाहिए, ठीक है। अगर ले रहे हैं तो उसमें एक चीज़ है, कभी कभी इसका जो प्लेटफॉर्म है ना वो बहुत सारा ग्लिच होता है। कभी कभी आपका ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं हुआ होगा, कुछ टाइम में देखोगे तो आपका ट्रेड एग्जीक्यूट हो गया है, आपको पता भी नहीं चलेगा। तो ग्लिच जो होता है ना, कभी-कभी रुक रुक के चलता है, ये इस प्लेटफॉर्म में थोड़ा सा दिक्कत है। इसलिए मैंने जीरो ब्रोकरेज का प्लान नहीं करता हूँ कभी भी। थोड़ा सा आप चार्जेस दोगे बीस रुपये, दस रुपये, दस रुपये वाला भी मैं अभी बताने वाला हूँ, सबसे कम वाला अच्छा प्लेटफॉर्म इसमें बताने वाला हूँ। उसमें क्या होता है, आपका पैसा जो है मनी वो सेफ रहेगा, ठीक है, और उसके साथ आपका प्रॉपर ट्रेड एग्जीक्यूट। अगर आप ऑप्शन ट्रेडिंग करते हो तो आपको मूवमेंट जो होता है ऐसे ऐसे करके ऐसे, आपको इसी बीच में निकल घुसना है और इसी में प्रॉफिट बुक करके निकलना होता है। पर इसमें क्या होता है, जीरो ब्रोकरेज में आप घुसते घुसते यहाँ तक घुसोगे, प्रॉफिट बुक करते करते आप नहीं निकल पाओगे तो फिर से आके यहीं पे निकलोगे। पॉइंट को समझो मैं क्या बोल रहा हूँ, ये प्रैक्टिकल करके एक बार देख लेना। अगर आपको पसंद नहीं आ रहा है तो एक बार जो यूज करता है वो जानता है, जो नहीं करते हो, जो जाने का सोच रहे हो जीरो ब्रोकरेज, ये एक सबसे बड़ा इशू होता है। आपका पैसा जो एक लाख है वो इतना पैसा रखो जो जीरो हो सकता है, क्योंकि जीरो ब्रोकरेज है, इतना पैसा आपका Demat Account में रखो जो जीरो होगा तो आपको फर्क नहीं पड़ेगा। तो अभी हम चलते हैं जो पैसा लेते हैं वो Broker वो कैसे काम करते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग जाएंगे, एक तो है Upstox. Upstox अच्छा है। Upstox में एक चीज़ है ना, ये ग्लिच नहीं होता, ठीक है, इसमें थोड़ा सा ग्लिचिंग इशू नहीं है और इसमें जो अकाउंट ओपनिंग है वो free है, ये एक बेनिफिट है, ठीक है। और म्यूचुअल फंड वगैरह अगर आप ले रहे हो, आईपीओ में इन्वेस्ट कर रहे हो तो फिर ये भी free है, ये भी एक बेनिफिट है। और Demat Account, ये जो मेंटेनेंस चार्जेस है, जो साल का मेंटेनेंस चार्जेस जैसे Zerodha हो गया वो लेता है तीन सौ रुपये Zerodha, सेम angelone हो गया वो टू फिफ्टी समथिंग कुछ लेता है, इसमें वो चीज़ नहीं है, वो free है, ठीक है। Demat Account आपका जो मेंटेनेंस चार्जेस है साल का वो भी free है। उसके साथ जो ब्रोकरेज रहता है, अगर आप एक बार बाय करोगे, ठीक है, और सेल करोगे तो बीस बीस चालीस रुपया ये लेता है प्लस जीएसटी, ये माइंड में रखना। तो ये नॉर्मल मुझे इसमें ग्लिच का इशू नहीं आता, ये सबसे। और इसमें एक बेनिफिट क्या है, मैं बेनिफिट अगर बात बोलूँ तो टाटा जी का जो है यहाँ पे इन्वेस्टमेंट है, तो रतन टाटा जी को कौन नहीं जानता है इंडिया में, तो ये एक ट्रस्ट का लेवल बन जाता है, ठीक है, कि यहाँ पे हम लोग अकाउंट ओपनिंग कर सकते हैं, जो कि इसमें भी मैं ट्रेड करता हूँ, आप लोग देखते होंगे बहुत बार मैंने इसको मैं ज़्यादा पसंद करता हूँ Upstox को, पर सबसे ज़्यादा जो पसंद करता हूँ वो मैं आखिर में बताने वाला हूँ, ठीक है। उसके बाद हम लोग आएंगे ग्रो में। ग्रो क्या है ना भाई, आप अगर किसी में ग्रो में जा रहे हो, एक चीज़ आप फॉलो करते होंगे ग्रो में, ये देखो इक्विटी चार्जेस बहुत ज़्यादा लेता है, ठीक है, zero point zero five percent लेता है, फ्यूचर ऑप्शन भी लेता है ज़्यादा, अकाउंट ओपनिंग इसमें free है। ये Trading के लिए नहीं है ग्रो, अगर मैं बोलूँ ना तो Trading के लिए बिल्कुल नहीं है। अगर आप म्यूचुअल फंड कर रहे हो तो फिर ये बेस्ट है ग्रो आपके लिए, ठीक है। बाकी अगर आप Trading करना चाहते हो और इसमें कमोडिटी तो है ही नहीं, कमोडिटी तो है ही नहीं बिल्कुल भी, सिर्फ ऑप्शन Trading अगर करना चाहते हो तो इसमें मत जाओ मेरे हिसाब। अगर आप म्यूचुअल फंड करना, सिर्फ म्यूचुअल फंड आप करोगे तो फिर इसमें जा सकते हो, ये ठीक ठाक है। बाकी ग्रो Trading के लिए बिल्कुल नहीं है, तो इसको मैंने कैंसिल करूंगा। फिर हम लोग चलेंगे Zerodha में, ठीक है, जो कि मेरा कुछ टाइम पहले फेवरेट था, जो कि अभी नहीं है। Zerodha में आपका free है, कौन सा है, डिलीवरी free है, पर इसमें एक दिक्कत क्या है, आपका अकाउंट ओपनिंग करोगे तो तीन सौ रुपये आपको शायद चार्जेस देना पड़ेगा पहले अकाउंट ओपनिंग। आप जी ग्रो में free है, एंजल में free है, धन में free है, Upstox में free है, बाकी एक Zerodha ऐसा है जो कि ये चार्जेस लेता है तीन सौ रुपये, ठीक है। ये पहले इसके लिए गलत है। दूसरा है Zerodha अभी रिसेंटली एक साल में मैं देख रहा हूँ बहुत बार ग्लिच होता है, मतलब आपका ट्रेड फंस जाता है। जैसे आपका ये दिन देख लो, जो दिवाली के दिन आपका पूरा अकाउंट ब्लो हो गया, चला ही नहीं बिल्कुल भी Zerodha। बहुत बार Zerodha क्या होता है, बंद हो जाता है, ट्रेड करते करते रुक जाएगा, कुछ चलेगा नहीं। ये बहुत सारा इशू आ रहा है। अगर आपके पास Zerodha है तो प्लीज़ कमेंट करके बताना कि सही में इसके साथ ऐसा हो रहा है क्या, मेरे साथ हुआ है भाई, इसलिए मैं इसको बंद कर दिया, इसको चलाना Zerodha को पूरा बंद कर दिया। और इसमें मेंटेनेंस चार्जेस भी लेता है तीन सौ रुपया, जो कि पैसा लेने के टाइम में ये हमेशा आगे रहता है, बाकी जब आपको स्मूथ एक्सपीरियंस देने के टाइम में ये हमेशा पीछे रहता है, क्योंकि स्मूथ एक्सपीरियंस अगर आप ग्लिच होता है तो फिर फंस जाएगा ना आपका जो एक डेढ़ लाख रुपया है वो लॉस में ही निकलता है। मेरा भी भाई गया है इसलिए मैं बोल रहा हूँ, ठीक है। तो क्लियरली माइंड में रखो ये बहुत गलत है अभी जीरोधा के साथ, नहीं तो एक टाइम में बहुत अच्छा चल रहा था, पता नहीं ये क्यों अपने को इंप्रूव नहीं कर रहा है। फिर आएंगे हम लोग एंजल वन, जो कि मेरा एक टाइप का फेवरेट है, तो फिर मैं गलत नहीं बोलूँगा, ये है एंजल वन, ठीक है। इसमें बहुत अच्छा क्या क्या है मैं बताता हूँ। इसमें पहले तो अकाउंट ओपनिंग फ्री है, ठीक है। अकाउंट ओपनिंग आपको एक रुपया भी नहीं लगेगा। उसके साथ आपका यहाँ पे एक महीने के लिए, वन मंथ के लिए आपका जो ट्रेडिंग आप करोगे, ऑप्शन ट्रेडिंग वगैरह, ये चार्जेस नहीं लेगा, जीरो है। ये और एक बेनिफिट है क्योंकि आपका बहुत सारा पैसा बच जाएगा। दूसरा है मार्जिन, अगर आपको मार्जिन चाहिए ना तो मार्जिन ये मिलेगा, मतलब आपको अगर लोन चाहिए कि आपके पास पैसा नहीं है, आपको ट्रेडिंग करना है या इन्वेस्टमेंट करना है, आपको कुछ लोन चाहिए, तो ये अकेला प्लेटफॉर्म है क्योंकि ये फुल टाइम ट्रेडर सर्विस इसका प्रोवाइड करता है, तो ये आपको मार्जिन देगा। इस ये बहुत सारा बेनिफिट है एक ट्रेडर को नॉर्मली क्या चाहिए। दूसरा और एक चीज़ है, अगर आप ड्राइव कर रहे हो, गाड़ी में हो, आपके पास लैपटॉप नहीं है, मोबाइल में, तो आप एक साथ चार्ट भी देखते देख सकते हो, उसके नीचे आपका अपना प्रॉफिट लॉस भी देख सकते हो, ये एक बेनिफिट है। बाकी और दूसरा आप में क्या है, आप चार्ट देखोगे तो प्रॉफिट लॉस नहीं देख सकते, प्रॉफिट लॉस देखोगे तो फिर चार्ट नहीं देख सकते। इसमें दोनों चीज़ एक सेट में हो जाता है। उसके साथ एंजल वन में और क्या बेनिफिट है, इसमें म्यूचुअल फंड भी है। अगर आप म्यूचुअल फंड करते हो तो इसी आपके अंदर ही आपको म्यूचुअल फंड मिल जाएगा। आपको इक्विटी के लिए डिलीवरी चार्जेस कम रहता है इसमें। उसके साथ एफ एन ओ जो है इसका ट्वेंटी रुपीज़ जैसे बाकियों का है सेम ट्वेंटी रुपीज़ बाय और ट्वेंटी रुपीज़ सेल का रहता है। और बहुत सारा इसमें, हाँ और एक चीज़ है, आपको क्या मिलेगा इसमें, फ्री कॉल्स मिलेगा। फ्री कॉल्स मतलब यहाँ पे ये अकेला प्लेटफॉर्म है जो कि आपको फ्री कॉल्स प्रोवाइड करता है कि शायद मार्केट ऊपर जाएगा तो यहाँ पे ये कुछ ना कुछ तो प्रोवाइड करता है। न्यूज़ में आप नोटिफिकेशन में देखोगे ना, यहाँ पे आ रहा होगा कि यहाँ से एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, यहाँ से अगर कोई बिगिनर है ना, उसको अगर किसी प्लेटफॉर्म में जाना है तो मैं सजेस्ट करूँगा भाई इसमें जाओ, क्योंकि आपको फ्री कॉल टिप्स मिल जाता है। उसके साथ साथ आपको ब्रोकरेज कम मिलेगा, फ्री मिलेगा पहले एक महीना, उसके बाद ट्वेंटी रुपीज़। उसके साथ अकाउंट ओपनिंग फ्री है, ठीक है। उसके साथ अगर आपको म्यूचुअल फंड करना है इसी में ही मिल जाएगा आपको म्यूचुअल। अगर आपको स्टॉक एसआईपी करना है, एस टी ओ सी के स्टॉक एसआईपी करना है तो इसमें भी स्टॉक एसआईपी का फैसिलिटी है। और अगर सेंसिबल में आपको ऑप्शन चेन वगैरह सब कुछ देखना है, यहाँ पे वो चीज़ भी, मतलब एक बोला जाए ना, सारे चीज़ इसके अंदर इंक्लूड दिया है एंजल वन। और ये इंडिया का अगर मैं बोलूँ सबसे पुराना Broker है, ये एक बेनिफिट है इंडिया का सबसे पुराना अगर कोई Broker है तो ये एंजल, पहले इसका नाम था Angel Broking, फिर ये शिफ्ट होकर एंजल वन बन गया है। तो मैं इससे लगभग 2018 से ट्रेड कर रहा हूँ और मुझे आज तक इसमें कोई भी इशू ऐसा नहीं मिला है। हाँ, कभी कभी जैसे सारे ग्लिच होते हैं तो ये कभी कभी ग्लिच होता है, कभी कभी मतलब साल में एक बार, जरूरत नहीं कि एक महीने में दे तीन बार, ठीक है। तो ये एक बहुत बड़ा बेनिफिट मिल जाता है एंजल वन के साथ जाने में। और एक चीज़ फिर चलूंगा, इसमें ट्रेडिंग व्यू का चार्ट का एक्सेस भी है, ठीक है। वो आप चार्ट जो देख सकते हो, ट्रेडिंग व्यू डायरेक्ट एक्सेस। और एक चीज़ भी है, कितना चीज़ मैं बताऊँ इसमें। और एक बेनिफिट क्या है ना, इसमें आप अगर चार्ट में ट्रेड लेते हो, जैसे ये चार्ट है, कोई भी एक चार्ट में लगाता हूँ, देखो ध्यान करो, यहाँ पे एक चार्ट है, ठीक है। इसमें अगर मान लो आप ट्रेड ले रहे हो ना, डायरेक्ट इस स्क्रीन के ऊपर ही आप ट्रेड ले सकते हो और इस स्क्रीन के ऊपर ही स्टॉप लॉस लगा सकते हो। इसमें एंजल वन में वो बेनिफिट थोड़ा दिया है, थोड़ा नहीं, ये बहुत अच्छा काम आता है। अगर आपको ट्रेड करना है ना लैपटॉप वगैरह में तो डायरेक्ट चार्ट के ऊपर आपका बाय सेल हो जाएगा, आपको अंदर में जाके स्टॉप लॉस प्लेस करना है जो पुराना जमाने का चल रहा था वो इसमें नहीं है। फिर अभी हम लोग चलेंगे, मेरे हिसाब से अभी नंबर वन में ये है। अब उससे पहले और एक अकाउंट है जो कि है धन, जो कि मैंने कुछ दिन पहले इसको इतना ट्रस्ट नहीं कर रहा था, एक एक डेढ़ साल पहले, पर इसमें अभी थोड़ा मैं ज़्यादा ट्रस्ट इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि इसमें बहुत सारा बेनिफिट, लेडीज अगर आप एक लेडी हो तो यहाँ पे आपके लिए बहुत अच्छा चीज़ क्या दिया है ना, सबसे इंपॉर्टेंट है इसका ब्रोकरेज जो है ना वो लेडीज़ के लिए फिफ्टी परसेंट कर दिया है। सबसे इंपॉर्टेंट जो है आपको, अगर आप लेडी हो, यहाँ पे देखो, यहाँ पे अकाउंट ओपनिंग आपका फ्री है, धन में अकाउंट ओपनिंग यहाँ पे फ्री है, जीरो, ठीक है। उसके बाद अगर आप इक्विटी डिलीवरी ले रहे हो तो ये भी आपका जीरो है। बाकी सब ग्रो वगैरह वो चार्जेस लेता है ट्वेंटी रुपीज़ के आसपास, बाकी ये नहीं लेगा धन। उसके साथ आपको यहाँ पे अगर फ्यूचर ऑप्शन सेकंड में कर रहे हो और कमोडिटी भी कर रहे हो, इसमें वो कमोडिटी का भी ऑप्शन है जो कि धन में, सॉरी ग्रो में है नहीं, ठीक है। ये कमोडिटी यहाँ पे बाय सेल का ट्वेंटी रुपीज़, अगर आप फीमेल हो तो आपको टेन रुपीज़ देना पड़ेगा, ये एक दूसरा बेनिफिट आ गया, ठीक है। तो और एक चीज़ है इसमें जो मेंटेनेंस होता है, जैसे एंजल मेंटेनेंस में टू फिफ्टी रुपीज़ लेता है, वो मेंटेनेंस तो देना भी चाहिए, कोई इशू नहीं है, फिर भी यहाँ पे ये मेंटेनेंस भी फ्री है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात है एंजल और धन में दोनों चीज़ सबसे में मुझे जो अच्छा लगता है, यहाँ पे हिडन चार्ज नहीं है, बिल्कुल भी हिडन चार्ज यहाँ पे आपको देना नहीं पड़ेगा। जैसे बाकी अकाउंट में आप एक लाख रखते हो तो ऐसे चार्ज कट कट कर गए पता नहीं चलेगा आपको, एक दो महीने के अंदर एक लाख गायब हो जाएगा। इसमें वो हिडन चार्ज नहीं है, जो भी यहाँ पे लिखा गया है बस उतना ही वो आपसे चार्ज करता है, उससे ज़्यादा आपसे बिल्कुल भी ये चार्ज नहीं करता। यहाँ पे ये पूरा देख सकते हो कि ब्रोकरेज क्या है, जीरो ब्रोकरेज, ठीक है, ये पूरा यहाँ पे इसका लिस्ट है, आप इजीली देख सकते हो। तो मेरे हिसाब से अगर नंबर वन में मैं बताऊंगा, कल भी मेरे को एक बंदा पूछ रहा था कि सर आप धन को प्रमोट करोगे, मतलब ये करोगे या एंजल को, किस में आप ज़्यादा ट्रस्ट करते हो? तो भाई मेरा, मैं धन और एंजल को दोनों को एक लेवल में रखता हूँ कि ये कोई भी प्रमोशन वाला ये नहीं है, वीडियो नहीं है, क्योंकि दोनों अपने अपने जगह में सबसे बेस्ट प्ले करते हैं, ठीक है। अगर एंजल का मैं बात करूँ तो वो सारे बेनिफिट देता है, धन का बात करूँ तो लेडीज़ के ऊपर ज़्यादा कंसर्न होता है कि हाँ लेडीज़ अगर कोई है, हाउसवाइफ है, तो उनको थोड़ा कम पैसा लगे। उसके साथ धन में और एक बेनिफिट क्या है, जैसे मेरा एक ट्रेड भी चल रहा होता, मैं दिखाता हूँ, रुको देखे, देखो यहाँ पे धन में डायरेक्ट आप स्क्रीन में जाओगे ना, यहाँ पे जाओगे ना, यहीं पे ही बाय हो जाएगा आपको ये प्रीमियम के चार्ट में, चाहे मोबाइल में हो या लैपटॉप में हो, और यहीं पे ही स्टॉप लॉस लगेगा। यहाँ पे देखो सेल ऑर्डर में जाओगे तो डायरेक्ट यहीं स्क्रीन पे ही आपको बाय हो जाएगा, डायरेक्ट स्क्रीन में स्टॉप लॉस लग जाएगा एंजल वन जैसा। इसलिए दोनों एक बराबर ही है, दोनों को सौ में से सौ ही मिलेगा।
और बाकी जो Upstox है वो तीन नंबर में रहेगा, क्योंकि Upstox में मैं जो ट्रेड करता हूँ मेरे को कभी ग्लिच का इशू नहीं आया, इसलिए मैं उसको भी गलत नहीं बोल सकता। बाकी जो जीरो ब्रोकरेज वाले हैं भाई, थोड़ा सा प्लेटफॉर्म को सुधार लो, क्योंकि देखो ओवरऑल घुमा फिरा के प्रॉफिट तो आप ही का होता है, ठीक है, क्योंकि बंदे का पैसा जाएगा जो ट्रेड करता है तो जाएगा आप ही के पास ही जाएगा, Broker के पास ही जाएगा। पर आप ये भी सोचो कि एक हद होता है लूटने का, आप इतना भी मत लूटो कि ये बंदा परेशान हो जाए, क्योंकि मैं शून्य में एग्जिट ही नहीं कर पा रहा था। एक बार मेरे को थर्टी फाइव थाउजेंड का प्रॉफिट चल रहा था, जीरो हीरो वाला ट्रेड लिया था, चार हज़ार का इन्वेस्टमेंट था सिर्फ, और उसमें मैंने एग्जिट नहीं कर पाया। उस दिन से मेरे को गुस्सा होकर वो प्लेटफॉर्म बंद कर दिया। फिर ये मैं क्या हुआ, कोटक नियो में वो हमेशा स्टॉप लॉस लगाऊंगा मैं, यहाँ पे नब्बे में लगाऊंगा, बाय करूंगा सौ रुपये में, और ये स्टॉप लॉस हिट होगा नहीं, कहीं पचास में आके चल रहा होगा तब भी मेरा स्टॉप लॉस हिट नहीं हुआ होगा, ये एक दिक्कत आता है। और जब भी मैं प्राइस में बाय करता हूँ, मान लो मेरे को प्राइस में यहाँ पे दिखाता हूँ, रुको, मान लो मुझे बाय करना है यहाँ पे सौ रुपये में बाय करना है, तो मैं बाय करते करते यहाँ पे बाय होता है कोटक नियो में। तो ये दो तीन इशू है जो कि जीरो ब्रोकरेज बहुत सारा प्रॉब्लम क्रिएट करता है। एक नॉर्मल अगर बिगनर है, वो पता नहीं वो घुस गया जीरो के चक्कर में, बाद में पता चला कि उसका सारे चीज़ लूट गया। जब दिमाग ठिकाने में आ जाता है फिर वो बंदा आता है नॉर्मल जो पैसा चार्जेस काटता है वो Broker के पास, क्योंकि भाई ये जो चार्ज काटते हैं ना वो अपना प्लेटफॉर्म को भी ऐसा डेवलप किए हैं इसीलिए लेते हैं, और वो जो चार्ज नहीं लेते ना उनका प्लेटफॉर्म भी ऐसा घटिया है जिसलिए वो चार्ज नहीं लेते, समझ रहे हो ना आप। सिंपल चीज़ एक एग्जाम्पल देता हूँ, आप ना एक्सपायरी वाला दवा एक बार आप जाओ मेडिसिन स्टोर में, बोलो मुझे सर्दी खांसी हुआ है और आप मांगो मुझे एक दवा दे दो, तो वो बोलेगा ये दवा आपको सौ रुपये में मिलेगा, और दूसरा एक दवा देगा कि भाई इसका दस दिन पहले एक्सपायरी हो गया है तो आप इसको दस रुपये में बाय कर दो। पर आप दस रुपये में वो दवा लोगे क्या? नहीं लोगे, आप सौ रुपये में लोगे। क्यों? क्योंकि हेल्थ का इशू है, अगर आप दस रुपये में लोगे आप मर भी सकते हो क्योंकि एक्सपायर हो गया है, पर सौ रुपये में लोगे तो आपका हेल्थ ठीक हो जाएगा। तो चार्जेस ज़्यादा जाए, बाकी हमारा कैपिटल का इंपॉर्टेंट देना कि कैपिटल वाइप आउट ना हो जाए, इसलिए मैं ट्राई करता हूँ कि हमेशा आप लोग को सही दिशा दिखाऊँ कि आपको दिक्कत ना आए फ्यूचर में। तो इसलिए धन और एंजल में आप जा सकते हो, Upstox में भी जा सकते हो। मैं सिर्फ यही तीनों का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हूँ। अगर आप मेरे डिस्क्रिप्शन के थ्रू जाते हो तो आपको ये बेनिफिट मिल जाएगा कि अगर आपको मेरे डिस्क्रिप्शन से जा रहे हो तो आपको कैंडल स्टिक का जो भी पीडीएफ है वो मैं फ्री में दे दूंगा। पहला है टेलीग्राम में हाई लिखो और आपका नाम और नंबर लिख दो कि सर मेरा नाम ये है, मेरा नंबर ये है, आपका डिस्क्रिप्शन या कमेंट सेक्शन में आपका जो लिंक है तीनों में, मैं तीनों में से किसी एक में अकाउंट ओपनिंग किया हूँ, तो मैं आपको पहले पीडीएफ दे दूंगा, जो कि जो दीवार में लगाते हैं ना बहुत सारे, उस टाइप का वो पीडीएफ है, पूरा कैंडल स्टिक का फुल पीडीएफ आपको दे दूंगा। दूसरा चीज़ है जो क्लासेस है मेरा, जो कि अभी लगभग फाइव थाउजेंड समथिंग में वो मिलता है, तो आपको वो मैं लगभग सत्रह सौ के आसपास दे दूंगा। उसमें ऑप्शन ट्रेडिंग से लेके इक्विटी ट्रेडिंग सारे चीज़ है, चौदह लेसन है उसमें, पूरा कंप्लीट कर लेना, सिर्फ सत्रह सौ रुपये में वो आपको प्रोवाइड करवा दूंगा, जो कि सिर्फ प्लेटफॉर्म चार्जेस देना वो ले लेना, वो एक बेनिफिट आपको मिलेगा अगर आप मेरे लिंक से थ्रू से आप अकाउंट ओपनिंग करते हो तो, ठीक है। बाकी आपके ऊपर है, आप जीरो में जाना चाहते हो जीरो में जाओ, आप चार्जेस देके अच्छा प्लेटफॉर्म से अच्छा ट्रेड करना चाहते हो तो आप उसमें जा सकते हो, आपके ऊपर है। मैं बस मेरा एक्सपीरियंस और रिव्यू आपके सामने रखा, अगर आप पसंद आए होंगे तो प्लीज़ लाइक कर देना और कमेंट सेक्शन में बता देना प्लीज़ आप कौन सा Broker यूज करते हो। Thank you.